साल का पहला ही महीना है और ऑलरेडी bollywood में बहुत कुछ हो रहा है। शादियों की अनाउंसमेंट्स, नए रिश्तों के चर्चे और बहुत सारे झगड़े। sanjay dutt और उनकी लेटेस्ट गर्लफ्रेंड मान्यता के बारे में हम तो काफी सुन चुके हैं, लेकिन शायद बेचारे vivek oberoi को इस रिश्ते के बारे में खबर नहीं थी और इसी वजह से बेचारे विवेक को sanjay dutt का गुस्सा बर्दाश्त करना पड़ गया। हुआ ये कि विवेक ने एक पार्टी के दौरान मान्यता के साथ फ्लर्ट करना शुरू कर दिया। पहले तो मान्यता इस बात को मजाक समझती टालती रही, लेकिन जब विवेक को ज्यादा ही <clears throat> तो उन्होंने ये बात संजय को बता दी। बेचारे विवेक तब से लेकर अब तक sanjay dutt के आसपास भी नजर नहीं आते। कमाल है, विवेक को अगर पंगे लेनी है तो अपने साइज के हिसाब से क्यों नहीं लेते? कभी सलमान तो कभी sanjay dutt. अभिषेक और ऐश्वर्या की सगाई की खबर तो पुरानी हो चुकी है। अब मुद्दा ये नहीं कि दोनों शादी करेंगे या नहीं। आजकल हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा ये बात डिबेट हो रही है कि इन दोनों की शादी कब होगी और कहाँ। ट्रेन्स, बसेस, ऑफिस और यहाँ तक कि स्कूल्स और कॉलेजेस में हर कोई इस जोड़ी के बारे में बात कर रहा है। एक तरफ टेलीविजन और न्यूज़ चैनल्स पर एस्ट्रोलॉजर और न्यूमरोलॉजिस्ट ऐश और अभी की कुंडलियों का पोस्टमार्टम कर रहे हैं और दूसरी तरफ लोग ये डिस्कस कर रहे हैं कि शादी के बाद ये दोनों कौन से देश अपने हनीमून के लिए जाएंगे। वैसे खबर आई है कि salman khan ने भी पुरानी बातें, मेरा मतलब है रिश्ते, भुलाकर अभिषेक को उनकी सगाई की खबर सुनने के बाद फोन किया था। ये जानना वाकई दिलचस्प होगा कि सलमान का ये फोन कॉल बधाई देने के लिए था या हमदर्दी जताने के लिए। Hrithik Roshan bollywood के सबसे हार्ड वर्किंग और डेडिकेटेड एक्टर्स में से एक हैं। अपनी हर फिल्म में अपने रोल के लिए वो जी जान से मेहनत करते हैं और बॉडी लैंग्वेज, लुक्स और कैरेक्टरिस्टिक्स पर काफी ध्यान देते हैं। जब वो शूट कर रहे थे आशुतोष गोवारिकर की फिल्म जोधा अकबर के लिए तो सुबह चार बजे उठकर वो हॉर्स राइडिंग क्लासेस को अटेंड किया करते थे और आजकल वो करजत में शूट कर रहे हैं फिल्म के लिए और अकबर के रोल के लिए उन्होंने मूछें भी उगवा ली हैं। अब ऋतिक को हम लोगों ने अब तक कूल डूड लुक में भी देखा है। अब मूछ के साथ क्या वो अकबर के किरदार को बखूबी निभा पाते हैं, वो तो फिल्म के रिलीज के बाद ही पता चलेगा। वैसे कई लोगों के अनुसार परफेक्शनिस्ट का खिताब जो कई सालों से amir khan के सर है, वो अब Hrithik Roshan पर भी जचने लगा है। अब amir khan के मंगल पांडे लुक के बाद Hrithik Roshan का अकबर लुक भी एक स्टाइल स्टेटमेंट बन जाएगा। एक जमाना था जब सनी देओल के हाथों से विलेन्स और गुंडे बाउंस हुआ करते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से उनके चेक्स बाउंस होने लगे थे। फिल्म प्रोड्यूसर बनना काफी मुश्किल होता है और सनी देओल को यह पता चला जब उनकी प्रोड्यूस्ड फिल्में या तो बीच में अटक जाती थी या बनने के बाद रिलीज होने का नाम ही नहीं लेती थी। इस वजह से उन्हें काफी फाइनेंशियल लॉसेस का सामना करना पड़ा। लेकिन सनी देओल उन लोगों में से नहीं है जो दूसरों के पैसे लेकर गायब हो जाएं। सुनने में आया है कि आजकल सनी देओल अपने सभी क्रेडिटर्स को फोन कर रहे हैं और एक एक करके सबका हिसाब क्लियर कर रहे हैं।
वैसे बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि साउथ में सुपरस्टार रजनीकांत इस गारंटी पे फिल्म साइन करते हैं कि अगर उनकी फिल्म फ्लॉप हो गई तो वो अपने सारी फीस लौटा देंगे। इसी वजह से उनके आगे हमेशा प्रोड्यूसर्स की लाइन लगी रहती है। शायद सनी देओल भी कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं। हमारे एक्टर स्क्रिप्ट, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर को देखकर एक फिल्म को साइन करते हैं, लेकिन लगता है जॉन अब्राहम कुछ अलग ही मिट्टी के बने हैं और फिल्म को शूट किए जाने वाले लोकेशंस को देखकर फिल्मों को साइन करते हैं। काबुल एक्सप्रेस को शूट करने के लिए वो गए अफगानिस्तान और उस जगह के खाने और मौसम के कारण वो बीमार पड़ गए और आजकल वो शूट कर रहे हैं अनुराग कश्यप की फिल्म नो स्मोकिंग के लिए। पता है कहाँ? उज़्बेकिस्तान में। और वहां temperatures minus twenty five degree तक चला जाता है। लेकिन जॉन अब्राहम वहां की ठंड में भी आराम से है, क्योंकि सुनने में आया है कि उस फिल्म के सेट्स पर कई सारी रशियन लड़कियां रोज आती हैं जो ऑलरेडी जॉन की दीवानी हो गई हैं। बेचारे vivek oberoi, उनका करियर उस दिशा में नहीं जा रहा जिस दिशा में वो उसे लेके जाना चाहते हैं और उनकी लव लाइफ भी कुछ ठीक नहीं चल रही है। आफ्टर ऑल अभी तक विवेक ऐश इफेक्ट से उभर नहीं पाए हैं और सुनने में आया है कि ऐश और अभिषेक की सगाई के बारे में सुनकर वो काफी दुखी हुए थे, लेकिन विवेक अपने उस दुख को काम करके भुलाने की कोशिश कर रहे हैं। आजकल vivek oberoi शूट कर रहे हैं अहमद खान की फिल्म फूल एंड फाइनल के लिए और उन्हें मुस्कुराने का एक अच्छा मौका मिला जब प्रोड्यूसर फिरोज नादियादवाला ने फिल्म के गाने के लिए जेम्स बॉन्ड द्वारा मशहूर की गई गाड़ी एस्टन मार्टिन को रेंट किया और उसे चलाने का मौका मिला vivek oberoi को। विवेक जो कि एक बॉन्ड फैन है, अपने आप को डबल ओ सेवन समझने लगे थोड़े समय के लिए, लेकिन फिर इस एश्टन ने भी उनका साथ छोड़ दिया शूट के खत्म होने के बाद। लगता है ऐश इफेक्ट उनका पीछा आसानी से नहीं छोड़ेगा। bollywood के कई स्टार्स, प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स न्यूमरोलॉजी और एस्ट्रोलॉजी पर बहुत ज्यादा विश्वास रखते हैं और कई सारे एस्ट्रोलॉजर्स और न्यूमरोलॉजिस्ट ने बंगले बांध दिए लोगों को एडवाइस देकर। लेकिन कुछ ज्योतिष और न्यूमरोलॉजिस्ट ऐसे भी हैं जो सलाह ना मांगने पर भी देते हैं। अजय देवगन ने अपनी डायरेक्टोरियल डेब्यू पर काम करना शुरू भी नहीं किया और उन्हें ज्योतिषों और न्यूमरोलॉजिस्ट से सलाह मिलने लगे हैं। एक ऐसे महाराज ने उन्हें ये सलाह दी है कि फिल्म का टाइटल न्यूमरोलॉजिकली उनके बर्थ डेट से टैली होना चाहिए और ये सुनकर अजय देवगन की हंसी छूट गई, क्योंकि पहले तो उन्होंने अभी तक फिल्म के टाइटल को फाइनल नहीं किया है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि उस न्यूमरोलॉजिस्ट ने उनके बर्थ डेट को गलत कैलकुलेट किया। लगता है न्यूमरोलॉजी करते करते वो मैथ्स की पढ़ाई करना भूल गई है। एक्टर्स की हमेशा यही कोशिश रहती है कि वो बढ़िया एक्टिंग करे। कोशिश तो एक तरफ, कई बार अच्छे रोल में भी एक्टर्स बुरी एक्टिंग कर देते हैं, लेकिन आप क्या करोगे जब आपका रोल ही एक बुरे एक्टर का है।
ऐसी दुविधा का सामना कर रहे हैं arshad warsi. अब अरशद एक काफी टैलेंटेड एक्टर हैं और अपने हर रोल को उन्होंने बखूबी निभाया है, लेकिन अनिल कपूर की प्रोडक्शन शॉर्टकट में अरशद का रोल एक बुरे एक्टर का है। तो अरशद एक बढ़िया एक्टर तो है ही, लेकिन क्या वो एक बैड एक्टर का रोल निभा सकते हैं? और मेरे मन में एक सवाल है कि अगर इस फिल्म में लोगों को अरशद की एक्टिंग पसंद नहीं आई तो क्या इसका मतलब ये है कि अरशद ने एक बुरे एक्टर के रोल को भी अच्छी तरह निभाया है? काफी कंफ्यूजिंग सा रोल है ना अरशद के लिए। लेकिन एक बात तो तय है, इस फिल्म में अरशद के लिए कोई शॉर्टकट नहीं होगा।